वहीं Raipur में कांग्रेस ने सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन किया। कांग्रेस ने शहर में हत्या, लूट, चोरी जैसे अपराधों को लेकर सरकार पर निशाना साधा। कांग्रेस नेता Vikas Upadhyay ने कहा कि कानून व्यवस्था चौपट हो चुकी है और सरकार आंख पर पट्टी बांधकर बैठी है।
राजधानी Raipur में बढ़ते अपराध को लेकर के कांग्रेस ने आज एक दिवसीय धरना दिया है और ये विधायक हैं, पश्चिम पूर्व विधायक हैं पश्चिम विधानसभा क्षेत्र से Vikas Upadhyay जी, वो बैठे हुए हैं। बड़ी तादाद पे यहाँ पे समर्थक जो हैं वो भी यहाँ पे मौजूद हैं। बातचीत करेंगे, चूंकि आज से ही सुबह से ही जी मीडिया भी लगातार ये सवाल उठा रहा है कि आखिरकार राजधानी में बदमाशों के हौसले क्यों बुलंद हो गए हैं। एक छात्र के ऊपर चाकू से हमला किया गया है, अब तो पत्थरबाजी की भी खबर निकल के सामने आ रही है। विकास जी, आप यहाँ पे बैठे हैं, क्या है वजह? अपराध बढ़ते जा रहे हैं या क्या है?
देखिए, आठ महीना हो गए भारतीय जनता पार्टी की सरकार इस प्रदेश में है और इस प्रदेश ने जनता को उनके विश्वास पर अगर उसके सामने उपहार में भारतीय जनता पार्टी ने जनता को कुछ दिया है तो अपराध दिया है, हत्या दी है, डकैती दी है, लूट दी है, बलात्कार दिया है, चोरी दिया है, छिनतई दिया है, नशीले पदार्थ की बिक्री दी है, अवैध शराब की बिक्री दी है।
तो कह रहे हैं कि सब चीज सही है, कानून के दायरे के हिसाब से जो भी अपराधी तत्व हैं यदि कुछ घटना को अंजाम दे रहे हैं उनकी गिरफ्तारियां भी हो रही है।
भारतीय जनता पार्टी के हिसाब से तो सही है। भारतीय जनता पार्टी की सरकार में अपराधियों के हौसला इतने बुलंद कि अपराध को अंजाम देते हैं, वीडियो बनाते हैं और सोशल मीडिया में वायरल करते हैं। पुलिस के डंडे का भय नहीं, सरकार का कोई डर नहीं। सरकार का डर इसलिए नहीं कि पुलिस कार्रवाई करने जाती है उसके पहले अप्रोच का फोन आ जाता है, अपराधियों को पकड़ने से पहले उसको छुड़ाने वाले का फोन आ जाता है।
बीजेपी नेताओं के लड़ने का भी वीडियो आ रहा है, नेताजी चौक में मारपीट हुआ है, बलवा के तहत मामला भी दर्ज किया गया है।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार में तो यही हो रहा है। नेताजी सुभाष स्टेडियम में, नेताजी होटल के पास में किस प्रकार से मारपीट हुई और कौन लोग शामिल है किसी से छुपा नहीं है। यहाँ के सांसद के खास आदमी है, लेकिन उसको पकड़ने का काम पुलिस का नहीं। ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और इनकी सोच है। मैं समझता हूँ इस सोच और इस रवैये को बदलना होगा। हम भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को जगाने के लिए जो इस शासन और सत्ता की मस्त मौज मस्ती में लिप्त हैं, लेकिन जनता से उनको कोई लेना देना नहीं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये Vikas Upadhyay हैं, पश्चिम विधानसभा के विधायक हैं। उन्होंने सीधे तौर पे आरोप लगाया है कि बीजेपी के राज में कानून व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। यही वजह है कि लगातार बदमाश बेखौफ होकर के घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। कैमरा पर्सन सुनील सनोडिया के साथ राजेश निषाद, जी मीडिया, Raipur.